हाई एवरीवन हाब यू आल वेलकम बैक टू माय चैनल और मैं आज फिर से वो चकली जो मैंने ग्यारस पुजा पे बनाई थी वो फिर से बनाने वाली हूं क्योंकि वो अच्छी बनी थी तो गर में उसकी यारी रिक्वाइर्मेंट है तो मैंने सोचा फिर से बना लू और बहुत ही इजी स्टेप्स में वो बन गई थी तो चलो बनाते हैं तो मैंने यहां पे लिया है जवार का आटा यह दो कटोरी आटा जो है वो मैंने लिया है यह दिखिए यह एक कटोरी और यह और एक कटोरी ऐसे दो कटोरी लिया है तो अब मैं यहां पे चिली पाउडर डाल रही हूँ चिली पाउडर और हल्दी डालनी है तो पिंच ओफ हल्दी जो है वो मैंने डाली है और मैं बैटर को जो है वो हलके हलके पानी डालके एकदम से पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डालके हमें इसे गुनना है और इसमें नमक डालेंगे कर दोड़ा कर दोड़ा है कर दोड़ा है कर दोड़ा है बगु शक्ता ही थे डव जो आए तो तयार जा लेला है तब लेला थोड़े थोड़े ऐसे गोड़े के हिचित मौल्ब प हुआ है कर दो कि अंड़ है, कर दो कॉ झाल का पिड़िया सुना है कि अई खुछरे कॉ आपे कि अपने की अपने की अपत निएर है झाल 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 यह देख रहे हैं है इवरीवन तो अभी आप जो सोरिया देख रहे हैं यह सोरिया मैंने आम्यजों से मंगवाया था तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का सोरिया है जब Amazon कार सेल चल रहा था दिवाली में तब मैंने वहां से मंगवाया था ये पिछली साल यानि लास्ट येर मैंने मंगवाया था और इस साल मैंने इसमें चकली बनाई क्या देख है कि अगरे टो आशा पत्थ तो अशापत तो ऐसी इसमें थढ़ से देखिये ये चकली जो है ये बनकर रेडी है यमी यमी चकली जो कम ओईल में बनती है और खाने में बहुत स्वाद लगती है और इजी और क्विक तरीके से बन जाती है तो मैं एक बार आपको फिर से दिखाती हूं देखिए ये जटपट क्विक चकली जो है वो इस तरीके से बनती है दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो में बनाती जाओं